सनिवार को सी आर सीनियर स्केंडरी स्कूल माजरा के दवारा स्कूल प्रांगण में वार्शी गुत्सो का आयोजन किया गया है जिसमें स्कूल के विदार्थियों के दवारा रंगा-रंग कारी कर्म पेश की गई इस अवसर पर रिटायर्ड लेफ्टेनेंट जर्नल राज का ध्यान मुख्याते थी के तोर पर पदारे स्कूल के वार्शी कुछ सो में पहुंचने पर उन्होंने कहा कि जह उन्हों में रुकावटें आती हैं लेकिन आप उन्होंने कहा कि जो गलतियां नहीं करता वो असल में कुछ नहीं करता है क्योंकि गलती तो काम का हिस्सा है बच्चों का अपने सपने पूरे करने के लिए मेहनत करनी परती है हमने एक फेमिली का एजूकेशन ट्रस्ट शुरू किया है, ये पिछले 30 साल से हम चला रहे हैं, हम हर साल गाओं में आते हैं, बच्चों को फेमिली की तरफ से ये नाम देते हैं, पोट साहन के लिए, तो आज उसी सिल्स्टे में मैं दोवारा आया हूँ, चार स्कूल है भी, जिस स्कूल का बच्चा बारवे क्लास में फस्ट आता है, हम उसी स्कूल में फंक्शन करते हैं, तो इस बार ये चोटुराम स्कूल का बच्चा फस्ट आ है, लड़की है पूजा, हम ये यहां फंक्शन कर रहे हैं, और बच्चों के मेरे राय ये है, कि आज जिन्दगे मे कम्पिटिशन बहुत है मैं कोई किसी को यह नहीं कहना चाहते कि जिन्दगे बड़ी आसान है रुकाउटे आएंगी नाकामयाभी भी आएंगी निराशाय भी होंगी लेकिन आप हर निराशा को हर रुकाउट को किस तरीके से डील करते हो उस पर दारों मदा आए दूसरा गल में जो कुछ नहीं करता शायद वो गलती नहीं करेगा लेकिन गलती तो काम का हिस्सा है वो मेरी दूसरी सी को विनते हैं दूसरा इस ओमर में सब बच्चों के सपने होते हैं कोई डॉक्टर बनना चाहता है कोई लॉयर को पोलिटिकल लीडर कोई आर्मी में तो सपने रख बच्च जी ने कहा कि स्कूल का वार्सिक उत्सव के साथ-साथ पुर्षकार वित्रन समार्ग भी है साथ इस बार सरदार मेमोरियल स्कॉलर्शिप का भी वित्रन किया जाएगा इस तरह के उत्सव स्कूल में मनाय जाते रहते हैं क्योंकि इस से वी दैर्थियों की में किया गया है और यह हम लगातार करते रहते हैं इस तरह के फंक्शन्स ताकि बच्चों की प्रतिभा को का पूरी तरह से विकास होसके और यहां ना केवल सिक्षा केवल अकैडमिक्स की का ध्यान रख्या जाता है बलकि इस वी दैर्ले में पूरे के पूरे हर तरह की किया गया है